Hydrostatics means when study of liquids when they are in at rest और इन equilibrium. तो equilibrium ऑफ liquid का मतलब है कि जब liquid पर जो फोर्स एक्ट कर रहा है वो सिर्फ टेंजेंस, सिर्फ नॉर्मल डायरेक्शन में, टेंजेंशियल डायरेक्शन में ना हो। अ, इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे एक बकेट लेंगे और बकेट में तुम्हें दिखाई दे कि पानी स्टैटिक है, रुका हुआ है। इसका मतलब होगा कि मान लो ऐसे कुछ सिंपल सा बकेट ले लेते हैं, सिलेंड्रिकल टाइप का, और इस बकेट के अंदर मान लो हमारा liquid भरा हुआ है। तो सिलेंडर के जो वॉल्स हैं वो चारों तरफ से, सभी तरफ से इस liquid पर एक फोर्स लगा रहे हैं नॉर्मल डायरेक्शन में, और इधर ऊपर से एटमॉस्फेरिक pressure होगा, इधर से इस सरफेस का नॉर्मल रिएक्शन होगा ऊपर की तरफ। तो ये liquid पर सभी तरफ से जो फोर्स एक्ट कर रहा है वो सरफेस के नॉर्मल एक्ट करता है, ठीक है। तो ऐसा जो pressure है जो सरफेस के नॉर्मल डायरेक्शन में एक्ट, एक्ट करता है उसे हम बोलते हैं थ्रस्ट, ठीक है। थ्रस्ट का मतलब होता है normal pressure, pressure acting normally, ठीक है, normally on the surface, surface पर नॉर्मली एक्ट कर रहा है। अगर इसमें नहीं समझ में आ रहा है तो हम एक क्यूबिकल कंटेनर भी इमेजिन कर सकते हैं। मान लो एक क्यूबिकल कंटेनर है तो इसके हर सरफेस पर नॉर्मल डायरेक्शन में, यानी कि सरफेस के परपेंडिकुलर अगर pressure एक्ट करता है तो ऐसे pressure को हम कहते हैं थ्रस्ट। तो अगर liquid पर थ्रस्ट एक्ट कर रहा है सभी डायरेक्शन से तो वो liquid मोशन में नहीं होगा। मोशन में कब होगा? बाल्टी में पानी भरा हुआ है, अगर तुम्हें देखना है कि वो मोशन में है कि नहीं है तो तुम उसको ऐसे हाथ से घुमा सकते हो। पानी को ऐसे हाथ से घुमा दिया तो क्या होगा? ऐसे घुमाने से क्या होता है, एक तो तुमने जब घुमाया liquid को तब उस पर टेंजेंशियल डायरेक्शन में एक फोर्स लगाया, टेंजेंशियल डायरेक्शन में फोर्स लगाने से वो liquid मोशन में आ गया। अगर तुम नॉर्मल फोर्स लगाते, मान लो ऊपर से फोर्स लगाया ऐसे, तुमने हाथ से दबाया liquid को और वो इनकम्प्रेसिबल है, तो क्या होगा, उससे कोई मोशन नहीं होगा। इधर से अगर तुम pressure बढ़ाओगे तो similar normal reaction, same amount का नॉर्मल रिएक्शन इधर से बढ़ जाएगा, ठीक है। यही हमारा Pascal's Law है। Pascal's Law क्या है कि अगर एक liquid equilibrium में है, ठीक है, अगर एक liquid equilibrium में है यानी कि उस पर कोई भी tangential component of pressure act नहीं कर रहा है, तो हम liquid के किसी भी पॉइंट पे अगर pressure लगाते हैं तो वो सिमिलर pressure, सेम अमाउंट का pressure liquid के हर पॉइंट पे ट्रांसमिट हो जाता है, ठीक है। This is Pascal's law. तो Pascal's Law बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके काफ़ी एप्लीकेशंस हैं। इसका डेरिवेशन हमें फ़िलहाल नहीं करना है, बस Pascal's Law को जानना है और उसके एक दो एप्लीकेशंस देखने हैं। तो फिर से एक बार हम Pascal's Law के लिए डायग्राम बना लेते हैं।
सपोज ये हमारा एक कंटेनर था, सिलेंड्रिकल कंटेनर, और इसमें एक liquid भरा हुआ है, मान लो कि एच हाइट तक liquid भरा है। तो इस liquid में किसी पॉइंट पर मान लेते हैं कि pressure, मान लो यहाँ एक ए पॉइंट हमने मान लिया, या इधर मान लेते हैं सीधे liquid के टॉप लेयर पे मान लिया ए पॉइंट, और यहाँ कहीं पे मान लिया बी, ठीक है। तो ए पॉइंट पर जो pressure होगा, pressure एट पॉइंट ए, मान लेते हैं पी ए है, ठीक। तो पी ए pressure क्या होगा, यहाँ पर pressure होगा atmospheric pressure plus pressure due to liquid, ठीक है। थोड़ा सा नीचे ले लेते हैं ए को, मान लो यहाँ पर ले लिया। तो इस पूरे हाइट की भी हमें ज़रूरत नहीं है, हम बस इतना देख लेते हैं कि ए पॉइंट हमारा ओपन सरफेस से कितना नीचे, मान लो कि एच वन डेप्थ पर है और बी वाला मान लो कि यहाँ से एच टू डेप्थ पर है, ठीक है। तो ए पॉइंट पर जो pressure होगा वो होगा atmospheric pressure plus pressure due to liquid above point A, यानी कि एच वन रो जी, ठीक है। इस बात को भी ध्यान रखना है, ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है। तो इसको बोलते हैं टोटल pressure, ए पॉइंट पर टोटल pressure. इसमें दो पार्ट होते हैं, एक होता है एटमॉस्फेरिक pressure, यानी जो एटमॉस्फेयर में गैसेस हैं, अभी जैसे हमने डिस्कस किया कि liquids की वजह से कंटेनर में pressure होता है, वैसे ही गैसेस की वजह से भी एटमॉस्फेयर में pressure होता है, बिकॉज गैस और liquid दोनों ही कंबाइनली कहे जाते हैं फ्लूइड्स। तो फ्लूइड्स pressure एग्जर्ट करते हैं जिस सरफेस के साथ वो कांटेक्ट में आते हैं, और क्यों करते हैं, कैसे करते हैं, हमने अभी डिस्कस किया ही था। मॉलिक्यूल्स जब कोलाइड करते हैं तो अपना मोमेंटम ट्रांसफ़र करते हैं, and momentum transferred in unit time is force, and force per unit area is pressure. तो एटमॉस्फेरिक pressure है एटमॉस्फेयर में जो गैसेज हैं उनकी वजह से, और ये जो pressure होता है this is called gauge pressure, ठीक है, इसको हम बोलते हैं गेज pressure. तो टोटल pressure क्या होता है, atmospheric pressure plus gauge pressure. Gauge press-, gauge pressure का मतलब है कि liquid की वजह से जो इस पॉइंट पे pressure आ रहा है, ठीक है। एटमॉस्फेरिक pressure कैसे होता है, ये एटमॉस्फेयर में जो गैसेज हैं उनकी वजह से एटमॉस्फेरिक pressure है, ये सब जगह रहता है क्योंकि पूरे एटमॉस्फेयर में गैसेस तो हैं ही। तो atmospheric pressure plus pressure due to liquid above this point, A point के ऊपर जितना liquid था एच वन हाइट तक था, तो H one rho g. Similarly total pressure at point B, B point पे टोटल pressure कितना होगा, तो एटमॉस्फेरिक pressure तो हर पॉइंट पे रहेगा, atmospheric pressure plus pressure due to liquid above this point. तो अबव दिस पॉइंट कितना हाइट था liquid का, एच टू, तो हो जाएगा एच टू रो जी, ठीक है, इतना इतना pressure है। अब अगर कुछ एक्स्ट्रा pressure अप्लाई किया जाए ए पॉइंट पर, मान लो कि यह ड्रम है, ये ड्रम में पानी भरा हुआ था, अगर तुम इधर कहीं से साइड से मान लो तुमने पी pressure लगा दिया, ऐसे हाथ से धक्का लगा दिया ड्रम में, तो यहाँ पर जो pressure बढ़ा है, ठीक है, इस पॉइंट पर pressure बढ़ गया, तुमने जिस पॉइंट पर pressure पी अप्लाई किया वहाँ pressure बढ़ गया, तो ये pressure पूरे liquid में इक्वली ट्रांसमिट हो जाएगा, हर जगह ये pressure पी सब जगह पहुँच जाएगा। यानी कि अगर एक्स्ट्रा pressure यहाँ पे पी लगाया, ठीक है, if an extra pressure is applied at point A, मान लो ए पॉइंट पे pressure एक्स्ट्रा अप्लाई किया, तो ए पॉइंट पे नया pressure क्या हो जाएगा, पी डैश क्या हो जाएगा, पी ए प्लस जो अप्लाइड pressure था, ठीक है, जो एडिशनल pressure आया, और ये जो पी है स्मॉल पी एडिशनल pressure जो है ये सब जगह ट्रांसमिट हो जाएगा। तो according to Pascal's law, Pascal's law के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा कि बी पॉइंट पर जो pressure होगा पी बी, नया pressure, वो क्या हो जाएगा, पहले वाला जो pressure था ये, ये, ये पहले वाला pressure था बी पॉइंट पे, इसमें भी उतना ही pressure बढ़ जाएगा, ठीक है, पी pressure यहाँ भी पहुँच जाएगा। तो Pascal's law ये है, इसको हमें डिराइव नहीं करना है, बस इसका एप्लीकेशन देखना है। इसका सबसे अच्छा एप्लीकेशन होता है हाइड्रोलिक लिफ्ट।